So hello officers, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आम, आपका स्वागत है इस पहले लेक्चर में। हमने जीरो लेक्चर, लेक्चर नंबर जीरो <laughs> उसको स्टार्ट कर लिया था और वो सिलेबस, वो सिलेबस में ही आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा और एक फ्लो समझ में आ गया होगा और समझ में आ गया होगा कि कितना बेहतरीन जाने वाली, जाने वाला है ये जो Fluid Mechanics है आपका। कोई भी चीज़ छूटने वाली नहीं है, कोई भी चीज़। इवन मैं बताता हूँ कि मैंने भी पढ़ा है और ये कोई बुराई की बात नहीं है, बट सब कुछ कवर नहीं होता, कभी भी सब कुछ कवर नहीं करते हम लोग। Each and every topic cover तो करेंगे ही करेंगे, हर एक टॉपिक पे अगर पॉसिबल है तो क्वेश्चन भी होगा। पॉसिबल है का मतलब है कि अगर क्वेश्चन बन सकता है तो क्वेश्चन होगा हर टॉपिक पे, you know, सब टॉपिक, टॉपिक, सब टॉपिक, सब पे होगा। सब मतलब एस यू बी, सब टॉपिक, हर एक जगह क्वेश्चन होगा, है ना। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ये पहला चैप्टर, ये जो पहला आ, हम लोग सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं Fluid Mechanics next year GATE के प्रिपरेशन के लिए। और ये Fluid Mechanics है, ये बहुत ही you know बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है हर एक एग्जामिनेशन के लिए, बी it ISRO जो कि अभी जल्दी ही आने वाला है, एंड बार्क, DRDO, PSUs के भी जो एग्जामिनेशंस होते हैं Gate के लिए तो है ही है, and apart from this IES है ना, junior engineer, assistant engineer, anything you name, any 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 uh, examination, and this subject, the fluid mechanics, is really very very important for that examination. So that is why we are we are starting from this subject. And uh, you know, अब जब हम Fluid Mechanics के अंदर घुसते हैं, ये देखो इतना सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट इतना इंपॉर्टेंट है that we do not realise. आप आज समझोगे that how important the subject is कि आप अभी एक फ्लूइड में रह रहे हैं। Do you realize? See around you, you cannot see anything. That, that what, what you cannot see is actually fluid, and the name of that fluid is air, without which you cannot live. So this fluid is so important. <clears throat> This fluid is so important, है ना। इस पे हम लोग प्रेशर की बात करेंगे, which is atmospheric pressure and a lot of pressures. Uh, so you know that is that is that is a very important part of our life even. कुछ ऐसा नहीं है जो कि आ, हम, मैं अगर आप ध्यान से सोचें तो शायद हमारी लाइफ फ्लूइड के बिना एग्जिस्ट ही नहीं करती। जैसे कि एयर, ठीक है, हम सांस ले रहे हैं, then water, क्या है जो पानी के बिना हो सकता है? कुछ भी नहीं है जो पानी के बिना हो पाए।
From dirty works to अच्छे काम, everything everything depends on water. पीने के लिए, नहाने के लिए, कपड़े धुलने के लिए, आप जो खाना खाते हो उस खाने का रॉ मटेरियल यानी अन्न उगाने के लिए, कहाँ पे Fluid Mechanics इंपॉर्टेंट नहीं है। हर एक जगह सांस लेना, even this these things are external now, in your arteries, नसों में खून बह रहा है, दैट खून इज फ्लूइड। हालांकि इस हमारे इसको इस चैप्टर इस Gate के प्रिपरेशन में वो जो मटेरियल है फ्लूइड ब्लड, वो इस, this is not, that doesn't come under this, this, uh, you know domain जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, but you know that is also fluid. Everything is a fluid. आपको पता है, आप हम जो खड़े होते हैं, चलते हैं, है ना, तो बैलेंसिंग होती है हमारी, हमारे कान में, ऐसा मैंने बायोलॉजी में सुना है, हमारे कान में फ्लूइड होता है और वो फ्लूइड बैलेंसिंग करता है। जब हम चक्री करके घूमते हैं ना, अच्छे से घूमते घूमते, तो आपने देखा होगा कि पूरी दुनिया घूमने लगती है। तो ऐसा मैंने सुना है, because I was literally weak in biology, so ऐसा मैंने सुना है कि यहाँ पे कोई लिक्विड होता है, वो भी घूमने लगता है। तो जब तक वो लिक्विड घूम, घूम उस लिक्विड का घूमना शांत नहीं होता, तब तक हमें सारी दुनिया घूमती घूमती नजर आती है। You know the viscosity of that liquid is important, that liquid is fluid itself. तो आपके जिंदा रहने में, जिंदा रह के चलने फिरने में, बैलेंसिंग करने में, सांस लेने, खाने पीने, you know, even from, from eating to toilet, everything, everywhere, what is important? Fluid. It is so important, है ना। सो वो चैप्टर वो हम लोग देखने वाले हैं। नाउ द थिंग इज, अब फ्लूइड के बारे में हमने इतने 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 गुणगान जो है फ्लूइड का हुआ, बट फ्लूइड में हम जो एनालिसिस करने वाले हैं कि पानी है, पानी बह रहा है, है ना, पानी बह रहा है तो उसकी क्या एनालिसिस करनी है, बट वो एनालिसिस करने के लिए हमारे पास कुछ जुबान होनी चाहिए ना। जैसे कि एबीसीडी है, एबीसीडी है, क ख ग घ है, तभी तो हम ये शब्द बोल पा रहे हैं। इसी तरह से फ्लूइड या कोई भी, नॉट जस्ट फ्लूइड, कोई भी सब्जेक्ट हो, जब सब्जेक्ट का हम फंडामेंटल पढ़ते हैं, this is the fundamental course, तो जब हम फंडामेंटल पढ़ते हैं तो हमें उसकी फिर उसकी एबीसीडी आनी चाहिए, उसकी एबीसीडी अलग होती है। तो Fluid Mechanics की एबीसीडी या किसी भी सब्जेक्ट की एबीसीडी एक्चुअली क्या होती है, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड प्रॉपर्टीज। जैसे कि Fluid Mechanics की बात करें तो हम लोग ये जो फर्स्ट चैप्टर है that is nothing but fluid properties. Fluid properties यानी कि जैसे कि फ्लूइड में Density हो गई, ये फ्लूइड की प्रॉपर्टी है, ऑफ कोर्स ये सॉलिड की भी प्रॉपर्टी है, बट फ्लूइड में भी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर Relative Density, Specific density, अब ये कहीं और नहीं आता, आपको ये फ्लूइड में देखने को मिलेगा। विस्कोसिटी कंप्लीटली फ्लूइड, टाइन विस्कोसिटी में भी जो दो तरह की विस्कोसिटीज हैं, cavitation fluid, these are the properties. Surface tension happens in fluid, capillarity happens in fluid, right? So these things, these things are known as actually properties. तो हम लोग आ, ये प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे पहले, तो इन प्रॉपर्टीज में महारत हासिल करेंगे। बिल्कुल प्रॉपर्टीज ऐसे रहे, हम लोग ऐसे पढ़ेंगे ना, मैंने आपको एक बात बताता हूँ, जैसे कि आपने कैविटेशन पे क्वेश्चन नहीं करेंगे, कैविटेशन में लोगों को जनरली कंफ्यूजन रहता है, सरफेस टेंशन में भी थोड़ा कंफ्यूजन रहता है। हम सरफेस टेंशन के हर अंजर पंजर खोल देंगे। क्यों अंजर पंजर खोल देंगे? क्योंकि उससे फिर वो हमारे दिमाग में घुसेगा, बहुत अच्छे से घुसेगा। कंप्रेसिबिलिटी है, मैक नंबर पढ़ेंगे, है ना, एंड कैपिलरिटी और सरफेस टेंशन का रिलेशन बहुत ही अच्छे से पढ़ना, एवरीथिंग लाइक अब मैं सिर्फ फ्लूइड प्रॉपर्टीज की बात कर रहा हूँ। In then in further chapters हम लोग इस तरह से बहुत अच्छे से एलेबोरेट करते हुए इस चैप्टर को पढ़ेंगे और ऐसा पढ़ेंगे जैसा पहले कभी नहीं पढ़ा होगा, लाइक नेवर बिफोर। ठीक है, तो शुरू करते हैं। अब हमने वर्ड तो बोल दिया फ्लूइड, फ्लूइड वर्ड बोल दिया हमने। भाई fluid is a matter, fluid is a matter, but what is matter? Matter खुद क्या है? तो यार देखो मैटर क्या है? Matter is anything, anything which has, which has क्या, एक तो होना चाहिए उसके पास मास, और दूसरा क्या होना चाहिए, it should occupy some volume. अगर कोई ऐसी चीज है जो इन क्राइटेरियाज को फुलफिल करती है, then we will say that this is matter. But हम लोग मैटर पे इतना टाइम क्यों वेस्ट करेंगे, जैसे कभी Gate में नहीं आने वाला, ठीक है ना। सो मैटर इज, हम, हम, हम उस फ्लो में चलेंगे जिस फ्लो में हमें एक्चुअली आगे बढ़ना है। बहुत कुछ हो सकता है, बट मैटर को हम सॉलिड और फ्लूइड में डिवाइड करने वाले हैं बिकॉज हमें फ्लूइड की तरफ जाना है, ठीक है। सॉलिड और फ्लूइड में मैटर को हमने डिवाइड किया बिकॉज मैटर दो तरह के हो सकते हैं, सॉलिड और फ्लूइड। अब हमें एनालिसिस बेस पे सब काम करना है, राइट, एनालिसिस बेस पे। तो मैं ये बताता हूँ कि आखिर ये, पहले तो हमें ये समझना होगा कि सॉलिड है क्या, फ्लूइड है क्या, और इसके एनालिसिस हम कैसे करने वाले हैं, ठीक है। तो सॉलिड क्या है, देखो हम यहाँ जो लिखने वाले हैं, जो यहाँ लिखने वाले हैं वही सेम चीज, सेम चीज कंपैरिजन में हम फ्लूइड के लिए लिखेंगे, जिससे कि हमें हमारा ये चीज क्लियर हो, है ना। तो जैसे कि सॉलिड के लिए जो हम बहुत जनरल सी बात एक जानते हैं, अगर सॉलिड की बात करें तो हम जानते हैं कि सॉलिड में क्या होता है। सॉलिड में सबसे पहली चीज सॉलिड के बारे में, इसकी अपनी शेप होती है, it has its own shape, यही सेम चीज हम यहाँ लिखने वाले हैं, डोंट वरी, बट पहले हम सॉलिड को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। इसकी अपनी शेप होती है। सेकंड चीज क्या है, क्या सोच सकते हैं सेकंड चीज? सेकंड चीज ये है, हमें अगर हम सॉलिड पे कुछ लोड लगाएँ तो हमें डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। सो फाइनाइट डिफॉर्मेशन, लेकिन यहाँ पे कंडीशन है जो मैं बाद में लिखूँगा तो कंप्लीट आपको लगेगा फिर। फाइनाइट डिफॉर्मेशन, ओके फाइन। तीसरी क्या चीज है, if load is removed, if load is removed, solid tries to, tries to regain its shape. Solid क्या करता है, अपने शेप को रीगेन करने की कोशिश करता है, रीगेन करने की कोशिश करता है सॉलिड। चलो फ्लूइड में देखते हैं ये सेम चीज। पहली चीज फ्लूइड, फ्लूइड के केस में doesn't have its own shape. तो फिर शेप कैसे मिलती है इसे? तो इसी की कंटिन्यूएशन है, takes the shape of container. जिस कंटेनर में फ्लूइड रखा हुआ है उसी की शेप ले लेगा। सेकंड क्या है, फाइनाइट डिफॉर्मेशन, इनफाइनाइट डिफॉर्मेशन होती है इसमें, इनफाइनाइट डिफॉर्मेशन होती है। यस दिस इज ट्रू। अब एक चीज जो हम लिखने वाले थे जिसके लिए हमने जगह छोड़ रखी है, अंडर फाइनाइट लोड, दोनों ही जगह यही बात लिखेंगे, अंडर फाइनाइट लोड। क्या मतलब हुआ इसका? यानी कि आपने कुछ एक फाइनाइट लोड लगाया, से टेन थाउजेंड न्यूटन, इसको सॉलिड पे लगाया, कोई एक सॉलिड पकड़ लिया, एल्यूमिनियम का एक बार लिया उस पे लगाया, और एक वाटर कहीं रखा हुआ है और उस पे लगाया हमने लिक्विड या फ्लूइड। आप देखेंगे दैट सॉलिड ये क्या होगा, थोड़ा सा डिफॉर्म होगा, थोड़ा सा डिफॉर्म होगा एंड दैट्स इट, जब तक ये कांस्टेंट है। लेकिन लिक्विड के केस में it will continuously deform. Continuously deform होता रहेगा जब तक कि आप ये लोड हटा नहीं लेते। और जब आप ये लोड हटा लेंगे तो प्रॉब्लम क्या आएगी पता है? प्रॉब्लम ये आएगी कि fluid doesn't try to regain their shape. और इसीलिए फ्लूइड्स को क्या बोला जाता है? जीरो मेमोरी सब्सटेंस। इसीलिए फ्लूइड को जीरो मेमोरी सब्सटेंस बोला जाता है। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये हम लोग नेक्स्ट उस पर डाल देते हैं। पढ़ाना पहले जरूरी था लेकिन हम लोग इसको पहले इसमें डाल देते हैं, ठीक। सो, एक चीज है फ्लूइड के केस में जो फाइनाइट होती है जब हम लोड लगाएँ, आखिर वो क्या है? क्योंकि ऐसा तो है नहीं ना कि इनफाइनाइट ही होता रहे, है ना। तो अगर हम इसकी कंटिन्यूएशन में लिखें infinite deformation under finite load, तो हमें ये भी चीज देखना चाहिए कि थोड़ा सा, थोड़ा सा नाइंसाफी ना हो इसके साथ, इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि कुछ तो ऐसा होगा ना जो फाइनाइट होगा। तो क्या है, देखिए ध्यान से देखिएगा, फाइनाइट डिफॉर्मेशन, देखो यहां तक तो सेम है, rate, yes, finite deformation rate under finite loading, finite deformation rate under finite loading. एक और चीज जो कि पहले ही आनी चाहिए, to deform a solid, to deform a solid हमें क्या चाहिए? We need significant amount of load. थोड़ा सिग्निफिकेंट लोड चाहिए हमें, कुछ you know लगे कि हाँ लोड लगा रहे हैं। But to deform a fluid, to deform a fluid Even very very small load is enough. बहुत ही स्मॉल लोडिंग भी अगर हम करते हैं तो वो एक फ्लूइड को डिफॉर्म करने के लिए दैट इज इनफ। कोई मतलब कि इवन इफ यू इमेजिन, अगर हम बात करें तो let us consider another data 0.1 newton, और ये एल्यूमिनियम है, सॉलिड कौन सा? एल्यूमिनियम। इसको कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, but it will still continuously deform. Fluid will deform while solid को कुछ नहीं होने वाला है 0.1 न्यूटन में, कुछ नहीं होने वाला है। 0.1 न्यूटन का लोड अगर आपने लगा दिया, सॉलिड को ऐसा लगेगा कि मेरे ऊपर आकर के मक्खी बैठ गई है, और फ्लूइड को लगेगा भागो, मतलब फ्लूइड डिफॉर्मेशन, डिफॉर्म कर जाएगा फ्लूइड। इस तरह से फ्लूइड काम करता है, right. So that is fluid. Now अब हम देखते हैं एनालिसिस की बात करें अगर, भाई एनालिसिस कौन सा करने वाले हैं हम लोग, तो एनालिसिस की पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो सॉलिड में, सॉलिड में बेसिकली यू नो दो तरह के सॉलिड हम बोल सकते हैं। कौन सा? एक तो है रिजिड, रिजिड बॉडी या रिजिड सॉलिड या रिजिड बॉडी, और दूसरा है डिफॉर्मेबल सॉलिड या डिफॉर्मेबल बॉडी। ठीक, ये दो तरह के वो हो सकते हैं। फ्लूइड में एक हो सकता है लिक्विड और दूसरा क्या हो सकता है? गैस, है ना। अब देखो हम जो एक्चुअली करते हैं एनालिसिस, वह एनालिसिस कहाँ करते हैं? रिजिड जो सॉलिड है या रिजिड बॉडी है उसकी एनालिसिस हम करते हैं इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में। क्या आप इस चीज को गल्प कर पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं? इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में हमें रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता है। सॉलिड को हम मान लेते हैं कि कुछ भी लगा लो उस पर, 5 लाख टन का फोर्स लगा लो, टस से मस नहीं होगे, होगा। जो सॉलिड के इंटरमोलिकुलर फोर्सेस हैं उनको रत्ती भर भी कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, कोई शेप नहीं चेंज होगा उस सॉलिड का, and that is known as rigid solid. Deformable solid हम लोग सोचते हैं नहीं, थोड़ा रियलिटी की तरफ चलते हैं, तो डिफॉर्मेबल सॉलिड आता है और वो कहाँ आता है? Strength of, strength of मटेरियल, इसमें हम लोग देखते हैं ओके सॉलिड डिफॉर्म हो सकता है, तो कैसे डिफॉर्म हो रहा है, क्या उसकी लेंथ है। तो बेसिकली यहाँ पे हम जो डिफॉर्मेशन देखते हैं वो किसमें देखते हैं, स्ट्रेन में। यहाँ भी सेम ही है। अब फ्लूइड में आता है लिक्विड एंड गैस। लिक्विड के बारे में हम कहाँ पढ़ने वाले हैं, लिक्विड के बारे में मेजरली हम पढ़ने वाले हैं Fluid Mechanics में और टर्बो मशीनरी में। टर्बो मशीनरी में हम लोग पढ़ने वाले हैं। और गैसेस के बारे में एक्सप्लिसिटली अगर देखा जाए तो एक जगह बहुत अच्छे से पढ़े, पढ़, पढ़ेंगे, कंप्रेसिबल फ्लो या गैस डायनेमिक्स, है ना, गैस डायनेमिक्स या इसी को बोलते हैं कंप्रेसिबल फ्लो और कंप्रेसिबल फ्लो। एक तो ये यहाँ पढ़ने वाले हैं, और बाकी कई सब्जेक्ट्स में हम थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे। thermodynamics में भी हम गैस के बारे में पढ़ेंगे, काफी चीजें उसमें गैस की होती हैं basically, real gas and ideal gas. हम्म, और इसके अलावा हम टर्बाइंस में पढ़ते हैं, स्टीम टर्बाइंस या नॉट जस्ट स्टीम टर्बाइंस, मैं कह सकता हूँ कि पावर, पावर, पावर प्लांट में। सो पावर प्लांट में हम लोग मेजरली पढ़ने वाले हैं वो गैसेस के बारे में, थोड़ा बहुत उनके एप्लीकेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये जो चैप्टर्स हैं यहाँ पे हम ये सब चीजें पढ़ने वाले हैं। डायनेमिक्स भी आ, मैं पढ़ाऊंगा या कंप्रेसिबल फ्लो ये मैं पढ़ाऊंगा। ये एक अच्छा टॉपिक है, बढ़िया टॉपिक है। इसमें आप शॉक वेव्स वगैरह के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। एनीवेज जब वो आएगा तो देखा जाएगा। सो, अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो है Fluid Mechanics. राइट। तो हमने मैटर के बारे में देख लिया, सॉलिड के बारे में देख लिया, फ्लूइड के बारे में थोड़ा बहुत देख लिया। अब हम फ्लूइड के अंदर स्पेसिफिकली अब हम फ्लूइड के जोन में घुस रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अभी जर्नी को बिल्कुल शुरू करते हैं Fluid Mechanics की और फ्लूइड प्रॉपर्टीज की। फ्लूइड और सॉलिड के बारे में तो हमने बात कर ही लिया है, तो अब आगे बढ़ते हैं फ्लूइड। अब फ्लूइड क्या है? फ्लूइड क्या है? A substance which deforms continuously, जो कंटिन्यूअसली डिफॉर्म करे, जैसा हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना, देखिए, which deforms continuously even when very small load is applied. So a substance, a substance which deforms continuously even under action of very small shear force, right? या लिख सकते हैं under action of small force, ठीक है। That means it will deform under action of any shear force and doesn't matter how small the value is. I mean, even if you have 0.0001 Newton of force, shear force, the fluid will deform. Fluid की बात हो रही है, फ्लूइड डिफॉर्म हो जाएगा। अब यहां पे एक चीज हम लिख सकते हैं, at constant deformation rate, rate if the applied shear force is constant. ये यहां पे इंपॉर्टेंट बात है। अगर shear force constant है तो डिफॉर्मेशन रेट कांस्टेंट होगा, लेकिन डिफॉर्मेशन इनफाइनाइटली होता जाएगा जब तक कि हमारे पास shear force वहां पर अवेलेबल है, राइट। अब हमने वही सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या है कि शेप को रीगेन नहीं करेगा, यानी कि zero memory substance does not try to regain its shape, right? Now अगर हम बात करें तो फ्लूइड के बारे में तो हमने देख लिया और वो सारी जानकारी हमने वैसे लास्ट स्लाइड में कर ही ली थी, है ना। अब बात आती है फ्लूइड की प्रॉपर्टीज के बारे में। तो फ्लूइड की प्रॉपर्टीज के बारे में अगर हम बात करें तो ये है कुछ प्रॉपर्टीज जो आपके सामने है। Density, relative density, specific weight, specific gravity, specific volume, viscosity, compressibility, surface tension, capillarity और कैविटेशन। तो these are some properties. आज हम लोग इन तीन प्रॉपर्टीज के बारे में बात करेंगे today's class.
और मैं आपको बता देता हूं कि कभी भी इन पर कोई एक्सप्लिसिट एक्सप्लिसिट कोई क्वेश्चन नहीं कराता है, बट मैं वो भी कराऊंगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको हर चीज, एवरीथिंग विल गेट एवरीथिंग, सारे कॉन्सेप्ट्स आपके बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर होंगे। ओके, सो सबसे पहले है density, mass density, unit density या एब्सोल्यूट Density. तो ये Density के ही चार नाम हैं। मास Density, तो इसका एक और हिस्सा हो सकता है वेट Density, जो कि हमारा नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, राइट। सो इसी को बोलते हैं यूनिट Density या एब्सोल्यूट Density. एब्सोल्यूट Density का मतलब कि Density के कॉन्सेप्ट ही यहीं से जन्म लेता है, जो हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा आप जो भी Density देखेंगे वो एक मतलब बस वो कहने के लिए Density है, बट एक्चुअली Density यही है। एंड Density जिसको हम रो से डिनोट करते हैं, so density rho that is equal to mass upon volume. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि आपको पता है, this is this formula is applicable applicable to any substance, any substance, fluid और सॉलिड। तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये केवल यहीं पे काम आएगा, है ना, ये हर सब्सटेंस के लिए हम इसको इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। So rho is equal to mass upon volume, ठीक है ना। अब इसकी यूनिट क्या होती है, यूनिट, सो एसआई यूनिट की बात करें तो ये हो जाएगा KG per metre cube. Other units हैं ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब या लीटर, या नहीं लीटर तो वॉल्यूम का होता है, सो सॉरी, केजी पर लीटर भी हो सकता है, है ना। तो ये इसकी यूनिट्स हैं। और इसका डायमेंशन क्या होता है, M L to the power minus three. So this is all about density. अब कुछ डेंसिटीज को हम लोग नोट कर लेते हैं। कुछ ऐसी डेंसिटीज हैं जिनको नोट कर लेना चाहिए।
Just one minute. जैसे कि वाटर की Density हम तो जानते हैं वाटर की Density क्या होती है, हाँ, 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, राइट। तो ऐसे ही कुछ डेंसिटीज को हम लोग नोट कर लेते हैं। जैसे कि एक काम करते हैं, हमें थोड़ा जगह अच्छे से बनाना है ना, तो इसलिए मैं थोड़ा इसको, इसको यहाँ उठा देते हैं, ले आते हैं, इसको यहाँ ले आते हैं, है ना, और इसको हटाते हैं। हम सिर्फ एक लाइन से काम चला लेंगे। यहाँ लिखूंगा मैं, जानबूझ के मैं यहाँ लिख रहा हूँ ताकि सब ज़्यादातर चीज़ें एक ही पेज में हो जाए। सो, सबसे पहली चीज़ Density ऑफ वाटर जो वाइडली एक्सेप्टेड है, that is 1000 KG पर मीटर क्यूब। तो देखो ये हम, ये जो हम लोग सिलेबस पढ़ रहे हैं ना, इसमें सब कुछ कवर हो जाएगा, इसलिए मैं कई ऐसी चीजें भी बताऊंगा जो शायद आपको लगे कि अरे ये क्यों बता रहे हैं, इतनी, इतनी बेसिक चीज क्यों बता रहे हैं भैया, क्योंकि कई चीजें हमें ना याद भी रखनी है। ऑयल की Density होती है 800 केजी पर मीटर क्यूब, है ना। एयर की Density होती है, वैसे एयर की Density चेंज होती है बट ये नॉर्मल कंडीशंस में है, स्टैंडर्ड कंडीशंस में ये है, है ना, स्टैंडर्ड कंडीशंस में ये है एट एसटीपी। अभी एसटीपी भी लिख देता हूं क्या है। और इसके अलावा ग्लिसरीन इसकी होती है बारह सौ साठ किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और डेंसिटीज तो मेरे ख्याल से कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐसा नहीं है, आपको डेंसिटीज तो जनरली गिवन ही होगा हर क्वेश्चन में, वैसे वाटर का भी दे देता है। ऑयल की Density ना, this is subject to change, this changes changes with pressure and temperature, but this almost remains constant, these almost remain constant. Oh sorry, oil भी लिख दिया मैंने, ऑयल नहीं, ये एयर की बात कर रहा हूं, ठीक ना, ठीक है, ओके। अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं, एसटीपी बताना रह गया। एसटीपी इज क्या है एसटीपी? सो एसटीपी मतलब स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। क्या है ये? Temperature 0 degree Celsius and pressure 1 atmospheric, ये होता है एसटीपी, ठीक है ना। सो Density में इतना ही है, इससे ज्यादा Density में कुछ नहीं है। अब हम देखते हैं, क्वेश्चन करते हैं। A container three by fourth filled by a container three fourth filled by a fluid weighs nine, ninety, nine thousand, nine thousand Newton. When the container is empty, its weight is found to be 450 Newton. Total volume of the container is 10 meter cube. Find out the density in kilogram per meter cube and gram per centimeter cube. So, is filled by a fluid weighs this when the container is empty. Okay, fine. तो देखिए, अगर हम एक फिगर बनाए, यहाँ पे एक फिगर बनाते हैं, तो मान लो एक कंटेनर है और इस कंटेनर में कितना थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ यानी कि लगभग 75% एक फ्लूइड भरा हुआ है। सो टोटल वॉल्यूम V यहाँ गिवन है, total volume of the container is 10 metre cube. So total volume is given that V is equal to 10 metre cube. अच्छा, फील्ड वॉल्यूम, फील्ड वॉल्यूम हम इसको वी एफ से बोल देते हैं, that is three by fourth of V। तो यहाँ हम इसे कैलकुलेट कर सकते हैं that V F is equal to three by four multiplied by ten, so V F is equal to seven point five metre cube. यहां से हमारा फील्ड वॉल्यूम की वैल्यू आ गई।
ठीक है, क्या पूछ रहा है? The density. सो Density का फॉर्मूला हमें पता है, rho is equal to mass upon volume. अब मास ऑफ फ्लूइड है ना, तो टोटल मास यहाँ दिया हुआ है nine thousand, nine thousand, ninety thousand तो नहीं है ना, नाइन थाउजेंड है आई होप, आई थिंक ये नाइन्टी थाउजेंड है। ठीक है, ये नाइन्टी थाउजेंड है, इसे नाइन्टी थाउजेंड बना लेते हैं because I know it's ninety thousand not nine thousand, and this is, यहाँ भी एक जीरो मिसिंग है। ओके, सो एनीवेज, कलर भी वाइट कर लेते हैं यार ना, वाइट कलर थोड़ा अच्छा लगता है, सो वाइट पे ही लिखेंगे हम लोग, वाइट इज गुड। और येलो, ओ, अरे वही नहीं, हो जाओ हो जाओ हो जाओ हो जाओ, सिम सिम नहीं होगा, क्या हो गया? अरे मैं वाइट करता हूँ पहले इसको, बड़ा ट्राई किया मैंने पर ये हो नहीं रहा है, कोई बात नहीं, अब हम वाइट से लिखेंगे, ठीक है ना। तो टोटल मास कितना है, देखो total mass, total mass is equal to ninety thousand newton, नहीं ये वेट है यार, है ना। So total mass ninety thousand newton divided by G, और एम्प्टी कंटेनर का मास कितना है, that is four thousand five hundred newton divide by G, इतना केजी होगा, है ना, इतने केजी, ऊपर में भी केजी होगा, राइट। अब हमें मास ऑफ फ्लूइड चाहिए, so mass of fluid is equal to total mass minus mass of container. कितना हो जाएगा ये, टोटल मास है ninety thousand divide by G minus four thousand five hundred divided by G, और यहाँ से हम देखें अपने Gate के कैलकुलेटर में तो ninety thousand minus four thousand five hundred, eighty five thousand five hundred. So M F आ जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, यहाँ मेरी फोटो शायद आ जाए, कितना होगा। So M F came out to be eighty five thousand five hundred divided by G, इतना केजी। यहाँ पे हम वैल्यू यूज करेंगे, G is equal to nine point eight one newton पर मुझे अचानक से एक्सेलरेशन की यूनिट भूल गई है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। एक्चुअली ऐसा होता है, रेगुलर नहीं बट कभी-कभी, और ये चीज़ें एग्जाम में ज़्यादा होती हैं, तो इनसे ट्राई करते हैं कि किसी तरह से ना बच के रहें। और बच के तो क्या ही रह सकते हैं, ये तो सडन थिंग था, सडन, सडन थिंग था एक, बट ऐसा होता है। देखिए नॉर्मल दिन में ऐसा हो जा रहा है कि हम यूनिट ही भूल गए। मुझे न्यूटन पर सेकेंड स्क्वायर याद आ रहा था, केजी पर सेकेंड स्क्वायर याद आ रहा था, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर याद नहीं आ रहा था। Okay done. So now what is rho, हम वैल्यू रख देते हैं, मास की वैल्यू रख दी डिवाइडेड बाई 7.5, यानी कि कंटेनर का वॉल्यूम भी रख दिया। अब जरा यहीं पे हम यहाँ, यहाँ से डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, 9.81 divided by this and then divided by 7.5, ग्यारह सौ बासठ पॉइंट जीरो सेवन नाइन, one thousand one hundred sixty two point zero seven nine KG पर मीटर क्यूब, केजी पर मीटर क्यूब में आया। हमें अब एक चाहिए ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में भी। सो एक केजी पर मीटर क्यूब में पता है one by one thousand, ten to the power minus three gram पर सेंटीमीटर क्यूब होता है, या वाइस वर्सा भी सही है, दैट एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में 1000 केजी पर मीटर क्यूब होता है। तो इस डेटा, इस कन्वर्जन को हम अपने मेन नोट्स में भी डाल देते हैं, अरे है ना, यहाँ डाल देते हैं, ठीक है। सो बस अब तो क्वेश्चन हो गया। So rho F is equal to one thousand one hundred sixty two point zero seven nine and divided by one thousand, ये पावर माइनस थ्री है, याद रखना, पावर कितना है minus three, so that means divided by इतने ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। सो रो एफ कितना हो जाएगा 1.162 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो दोनों यूनिट्स में ही हमने Density निकाल लिया। अब आपको कभी भी Density कैलकुलेट करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, राइट। तो मेरे ख्याल से आज यही रोकते हैं, और अब हम लोग जो Specific density या स्पेसिफिक वेट है, ये कल करेंगे। देखिए इसमें भी हमारे पास क्वेश्चन है, एंड then Relative Density, और इसमें भी क्वेश्चन है। तो मैंने ये ट्राई किया है कि टॉपिक कितना भी छोटा हो, हम हर एक टॉपिक का, जो टॉपिक हम यहाँ लिख रहे हैं उस टॉपिक पर एक या दो क्वेश्चन तो ड्यूरिंग लेक्चर हो जाना चाहिए, और एक दो क्वेश्चन हमारे प्रैक्टिस सीट में भी हो तो अच्छा है। प्रैक्टिस सीट देखता हूँ मैं जल्दी ही ट्राई करूँगा कि जल्द से जल्द ले आऊँ, है ना, उसमें खूब सारे क्वेश्चंस रहेंगे। क्योंकि मैं जब पढ़ता था तो मुझे यही दिक्कत आती थी, जनरली क्या होता है ना, एक पूरे चैप्टर से मोस्टली बीस क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन ही रहते हैं, बट मैं चाहता हूँ कि एक बहुत ही प्रॉपर हर एक टॉपिक से हर एक क्वेश्चन, हर एक लाइन जो हमने क्लासरूम में पढ़ी है वो क्वेश्चन के फॉर्म में कहीं ना कहीं प्रैक्टिस सेट में आ जाए, ताकि सारा कुछ रिवाइज हो जाए। ठीक है, ओके। तो आज की क्लास यहीं रोकते हैं। अब हम लोग मिलते हैं अगली क्लास में लेक्चर नंबर टू, और वहाँ कंटिन्यू करेंगे। आ, मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा, आपको समझ में आई बातें या नहीं आई, आ, क्या ऑफ कोर्स आई होंगी वैसे, क्योंकि यू नो बहुत ही अच्छे से आराम आराम से हमने पढ़ा है तो समझ में तो आई होगी, बट फिर भी आप कमेंट करके बताइए कि आपको अच्छा लगा नहीं लगा। आप कमेंट सेक्शन आपके पास है, लाइक सब्सक्राइब आपकी इच्छा है, that's not a point, but of course yes you can comment. If अगर कुछ डाउट है ना तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए और मैं उसे आपका डाउट जो है क्लैरिफाई कर दूँगा इन अ वीडियो में भी। एक्चुअली डाउट में अगर बहुत सारे डाउट्स हो जाएँगे तो अच्छा रहेगा, एक there will be a new video, right? Okay, चलिए तो आज की क्लास को यही रोकते हैं। Bye bye.